नमस्कार, मैं हूं दीपिका पांडे और आप देख रहे हैं khabar today news. उत्तर प्रदेश सरकार ले सकती है बड़ा फैसला। जी हां, बच्चों से संबंधित अपराध में पीड़ितों की मदद के लिए प्रदेश भर में बाल मित्र थाने खोले जाएंगे। राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग की मंगलवार को हुई बैठक में इससे संबंधित प्रस्ताव को हरी झंडी दे दी गई। प्रस्ताव को अब शासन से मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। बाल मित्र थाने प्रदेश के सभी 75 जिलों में खोले जाएंगे। आयोग के अध्यक्ष देवेंद्र शर्मा ने बताया कि बाल मित्र थानों के माध्यम से बच्चों को बेहतर माहौल दिलाने का प्रयास किया जाएगा। इन थानों में पुलिसकर्मी रहेंगे, लेकिन वो वर्दी में नहीं रहेंगे। जरूरत पड़ने पर यहाँ बच्चों की काउंसिलिंग भी कराई जाएगी। इन थानों को बच्चों के अनुरूप सुसज्जित किया जाएगा और साथ ही कॉमिक्स बुक भी रखी जाएंगी। बैठक में एक युद्ध नशे के विरुद्ध अभियान चलाने पर भी चर्चा हुई, जिसमें बच्चों को नशे से दूर रखने की कोशिश की जाएगी। मेडिकल स्टोर से बच्चे नशे की दवाएं न खरीद सकें, इसके लिए दवा की दुकानों पर सीसीटीवी कैमरे अनिवार्य रूप से लगवाने के निर्देश दिए गए। बैठक में बाल अधिकार संरक्षण आयोग की एडवाइजरी कमेटी गठित करने व परामर्श देने वालों की नियुक्ति का प्रस्ताव भी पास किया गया। तय किया गया कि पुलिस को बच्चों के प्रति संवेदनशील बनाने के लिए वर्कशॉप की शुरुआत लखनऊ मंडल से की जाएगी। आयोग बच्चों से जुड़ी शिकायत दर्ज करने के लिए जल्द ही व्हाट्सएप नंबर भी जारी कराएगा।